आप सभी को मेरी तरफ से जय माता दी। माता रानी वरदान ना देना हमें, बस थोड़ा सा प्यार देना हमें। तेरे चरणों में बीते ये जीवन सारा, एक बस यही आशीर्वाद देना हमें। बिन बुलाए भी जहाँ जाने को जी चाहता है, वो चौखट ही है तेरी माँ, जहाँ ये बंदा सुकून पाता है। आज का प्रश्न है कि वास्तव में ध्यान साधना क्या है। ध्यान साधना के विषय में मैं आप सभी को पूरी बात बताने वाला हूं, तो वीडियो को बिल्कुल ध्यानपूर्वक सुनिएगा। वास्तव में सच्चा जप और ध्यान वही होता है जो श्रद्धा और प्रेम से हो, यानी सच्ची ध्यान साधना वो है जिसमें आपका प्रेम हो, आप श्रद्धा के साथ करें, विश्वास के साथ करें, तो वही वास्तव में ध्यान साधना कहलाता है। श्रद्धा, प्रेम और विश्वास के बिना ध्यान साधना फलदायक नहीं होता है। इसी के लिए आप सभी जिस भी देवी देवताओं, जिस भी इष्ट की पूजा करते हो, ध्यान साधना करते हो, उस पे आपके प्रति अटूट विश्वास, अटूट श्रद्धा होनी चाहिए और कभी न खत्म होने वाला विश्वास होना चाहिए। क्योंकि वास्तव में ध्यान साधना वही है जो प्रेम से किया जाए, विश्वास से किया जाए, श्रद्धा से किया जाए। प्रेम से किया हुआ भजन चाहे जैसा हो, उससे भगवान प्रसन्न हो ही जाते हैं। बिना प्रेम का भजन किसी काम का नहीं होता। निष्काम भाव से हमारा साधना हो तो भगवान तुरंत प्रकट हो सकते हैं। मान बढ़ाई सबको ठुकरा देना चाहिए और श्रद्धा प्रेम के साथ भजन कीर्तन करते रहना चाहिए। जो भगवान का उच्च कोटि का भक्त होता है उसको भगवान कभी नहीं छोड़ते। इसी के लिए आपको हर पल भगवान की ध्यान में ही रहना चाहिए। मैं तो आपको जोर से कहता हूँ, आपको परमात्मा के आगे नित्य रोना चाहिए, यानी हर रोज रोना चाहिए, अन्यथा आपके ऊपर बहुत सारी विपत्तियां आने वाली है। इसका निवारण जिसके पास है वो एक ही है, वो है परमात्मा। इसी के लिए जो भी आपके अंदर दुख है वो सब परमात्मा के आगे ही कहें, बोलें और अपनी इच्छा को प्रकट करें, क्योंकि वो चाहे तो पल भर में आपकी ज़िंदगी की सारी समस्या का समाधान कर दें। जिसको ईश्वर का भरोसा होगा उसके ऊपर भारी से भारी विपत्ति आने पर भी वह ईश्वर को नहीं छोड़ता है, जैसे कि भक्त प्रहलाद। इसी के लिए भगवान पे विश्वास करना चाहिए, चाहे आपके ऊपर कठिन से कठिन समस्या उत्पन्न हो जाए, बाधा उत्पन्न हो जाए, परेशानी से आप घिर जाएं, लेकिन फिर भी भगवान का ध्यान नहीं छोड़ना चाहिए। किंतु ईश्वर की भक्ति और धर्म कभी नहीं छोड़ना चाहिए। जो भगवान की दया को, कृपा को आने पर समझ लेता है, चिंता भय उसके आसपास कभी नहीं रह सकते और वो सदा प्रसन्न रहता है। इसी के लिए कहा जाता है कि जो सर्वत्र भगवान को ही देखता है, भगवान में ही मन लगाता है, भगवान का ही चिंतन करता हुआ जाता है, वह भगवान को ही प्राप्त होता है। चाहे किसी वर्ग में हो, चाहे किसी आश्रम में हो, परमात्मा की प्राप्ति सभी का अधिकार है। इसी के लिए आप भक्ति से अपना ध्यान विचलित ना करें। केवल भगवान के ध्यान करने से, केवल भगवान को याद करने से, केवल भगवान में श्रद्धा करने से, केवल भगवान के नाम जप से, एक एक भाव से भगवान की प्राप्ति हो जाती है।
जो प्रेम पूर्वक भगवान को भजते हैं उनको भी भगवान की प्राप्ति हो जाती है। केवल भगवान की पूजा से भी भगवान की प्राप्ति हो जाती है, क्योंकि भगवान आपके प्रेम के भूखे होते हैं, आपके श्रद्धा, आपकी विश्वास के भूखे होते हैं। उन्हें किसी विषय वस्तु इत्यादि की ज़रूरत नहीं पड़ती है। उनके भंडारे हमेशा अपने भक्तों के लिए भरे हुए रहते हैं। चाहे भक्त चाहे उस भंडारे से जितना चाहे उतना विषय वस्तु इत्यादि ले सकता है, मांग सकता है। भगवान इसके लिए जरा सी भी सवाल जवाब नहीं करते हैं, लेकिन हम मनुष्य उसका सही तरीके से प्रयोग नहीं कर पाते हैं, उपयोग नहीं कर पाते हैं। मनुष्य जैसा कर्म करता है उसी के अनुसार उसको योनि मिलती है, परंतु भगवान के भजन ध्यान के प्रभाव से वह नीच कर्म करने वाले पापों का भी नाश हो जाता है। उसको उत्तम योनि तथा उत्तम लोक की प्राप्ति होती है। फिर उन्हें किसी का भी जन्म धारण नहीं करना पड़ता, वे भगवान के परम धाम को चले जाते हैं। परंतु जो मनुष्य जानबूझकर पाप करता है और यह सोचता है कि पीछे भजन साधना के द्वारा पापों को नष्ट कर दूंगा, तो वो धोखा खाता है। उसके पापों का नाश तभी होगा जब वह उनका फल भोग कर लेगा। इसीलिए भजन का सहारा लेकर जानबूझकर पाप नहीं करना चाहिए। जो पाप अनजाने में हो गए रहते हैं उन्हीं का नाश भजन ध्यान के साधना से हो सकता है। इसी के लिए श्रद्धा विश्वास के साथ भगवान की भक्ति करनी चाहिए, ध्यान साधना करनी चाहिए और अपने धर्म को कभी नहीं भूलना चाहिए, भगवत प्राप्ति को कभी नहीं छोड़नी चाहिए और अपने इष्ट, अपने आराध्य के प्रति अटूट विश्वास होना अत्यधिक जरूरी होता है। अगर मेरे द्वारा दी गई जानकारी आप सभी को पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद। जय माता दी।